नमस्कार, मैं हूं शंकर, न्यूज बाइस्कोप में आप सबों का स्वागत है। बुधवार को सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने एक फैसला दिया था और उसकी गूंज Jharkhand में खूब जोर शोर से सुनाई दी। हेमन्त सोरेन ने तत्काल ट्वीट कर स्वागत किया था और कहा था कि अब जो सपना था Jharkhand का एक लाख छत्तीस हजार करोड़ मिलने का, वो सपना अब सच होगा और वो पैसे अब मिल जाएंगे। इस पर जेएमएम की तरफ से तमाम प्रवक्ता भी सामने आए। जब स्वाधीनता दिवस के मौके पर सीएम हेमंत जब भाषण दे रहे थे तो उन्होंने उस वक्त भी इस बात का उल्लेख किया कि ये राज्य सरकार की एक बड़ी उपलब्धि है कि जानबूझकर ये पैसे रोक दिए गए थे और लगातार वो गुहार लगा रहे थे कि ये पैसे दिए जाएं, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट की पहल पर यह पैसा मिलेगा। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि कांग्रेस के नेताओं की तरफ से इस पर किसी तरह की कोई टिप्पणी नहीं आई। माना यह जा रहा है कि आदेश में कहा गया है कि 2005 से बकाया राशि जो है राज्य सरकारों को दी जाएगी। Jharkhand का एक लाख छत्तीस हजार करोड़ बनता है। इसके साथ साथ पश्चिम बंगाल, उड़ीसा जैसे राज्यों को भी बड़ी राशि मिलने वाली है। लेकिन सवाल यह उठता है कि आखिर कांग्रेस की चुप्पी के पीछे वजह क्या है। तो हम बता दें कि 2013 तक केंद्र में कांग्रेस का शासन था, यानी उसी वक्त से ये पैसे मिलने बंद हो गए थे और वो बकाया बढ़ता चला गया था। हमारे साथ मदन है। मदन, देखिए ये एक बड़ा मुद्दा है और Jharkhand में इस पर bjp की तरफ से भी कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है, कांग्रेस की तरफ से भी कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है, लेकिन जेएमएम ने इसे बड़ी उपलब्धि करार दिया है।
आ, बिल्कुल देखिए, जब से हेमन्त सोरेन की सरकार बनी थी तब से लगातार केंद्र सरकार पर यह आरोप लग रहा था कि वो जो है Jharkhand के कर के पैसे जो हैं वो नहीं दे रहे हैं, जिससे कि Jharkhand का विकास अधूरा रह रहा है। जो जिस गति से हम काम करना चाहते हैं वो हमें पैसे नहीं मिल पा रहे हैं। हालांकि उसके बाद जीएसटी को लेकर के भी विवाद शुरू हुआ था, तो ऐसे में जरूर केंद्र और राज्य सरकार के बीच जो है एक तनाव की स्थिति बनी थी कि भाई केंद्र सरकार जो है वो Jharkhand के हक के पैसे रख लेते हैं, अगर वो पैसे ही मिल जाए तो हम अपने राज्य का जो है विकास कर सकते हैं। लेकिन एक लंबी लड़ाई की बात जो है जरूर यह फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया है। लेकिन अब इसमें एक जो सियासत है वो सामने आ रही है कि जो जो आरोप bjp पर लग रहे हैं कि bjp ने उनके पैसों को रोक रखा था, लेकिन अब bjp की तरफ से ये कहा जा रहा है कि पैसे 2005 से अगर हैं तो क्या जेएमएम और कांग्रेस वालों से पूछा जाना चाहिए कि ये पैसे क्या 2005 में bjp की सरकार थी जो रोक लिया था? 2014 से लेकर के अब तक जो हमारी सरकार है उसमें कई किस्त में पैसे जो हैं वो दिए गए हैं। ये सीधे तौर पर bjp के नेताओं का कहना है। तो अब ये जरूर है कि एक तरफ जो सरकार की उपलब्धि है उसमें हिस्सेदार जेएमएम और कांग्रेस दोनों बनेगा, लेकिन अब आरोप जब कांग्रेस पर लग रहा है तो अब कांग्रेस इस पर किस तरह से प्रतिक्रिया देगी इसका इंतजार हो रहा है। लेकिन ये जरूर है कि जब से सरकार बनी थी तब से इन पैसों का डिमांड जो है हेमंत सरकार के द्वारा केंद्र सरकार से किया जा रहा था। हालांकि वित्त मंत्री जो रामेश्वर उरांव है वो सदन में एक बार जो है ये कहते हैं कि अब तक जो है यह लेखा जोखा सामने नहीं आया है कि आखिरकार मूल रूप से पैसे केंद्र के पास कितने बकाए हैं। तो उसके लिए जो है एक तरह से जो सीसीएल है या फिर जो केंद्रीय संस्थाएं हैं उससे ऑडिट के तौर पर एक सर्वे जो है वो किया जा रहा है और फिर फाइनल आंकड़े जो आएंगे उसके हिसाब से हम अपना क्लेम करेंगे। तो अब देखना होगा कि जो कोर्ट में एक लाख छत्तीस हजार करोड़ के फैसले दिए हैं, इसके बाद राज्य सरकार को पैसे जो मिलेंगे उससे कितने विकास होते हैं और ये सियासत कहाँ तक जाती है।
बिल्कुल मदन, एक और बड़ा मुद्दा है कि Jharkhand से राकेश द्विवेदी वो अधिवक्ता वो भी गए थे संविधान पीठ के सामने। उन्होंने ये मांग की है कि जो अधिनियम था खनिज और रॉयल्टी वसूलने का उसे बरकरार रखा जाए। इस पर Supreme Court ने कहा है कि हम कोशिश करेंगे कि उस पर आगे शीघ्र सुनवाई हो। तो राज्य सरकार के लिए ये बड़ी उपलब्धि होगी, क्योंकि देखिए ये तो बकाये पैसे हैं, लेकिन अब जो टैक्स लगाया जाएगा वो अगर हो जाता है तो उसे एक बड़ी उपलब्धि कहा जा सकता है।
अब बिल्कुल देखिए, अगर वो लागू हो जाता है तो सीधे पैसे जो है वो राज्य सरकार के पास पहुंचेंगे। केंद्र के माध्यम से जो पैसे आते हैं वो अब माध्यम खत्म होगा, तो एक बड़ी जीत जो होगी, इससे तुरंत ही फायदा पहुंचना राज्य सरकार को शुरू हो जाएगा। तो अब इसके लिए इंतजार है कि ये फैसले कब तक आते हैं। जो कर के प्रक्रिया है कि पहले वो केंद्र के पास जाए और फिर उसके बाद राज्य सरकार को मिले, तो इसमें तब्दीली होती है या नहीं, ये आने वाला।
चलिए ये देखने वाली बात होगी कि आगे क्या होता है, लेकिन फिलहाल इस पर राजनीति जमकर होगी। Congress चुप है, bjp चुप है, लेकिन जेएमएम इस बात को एक बड़ी उपलब्धि के तौर पर दिखा रही है। जाहिर सी बात है Jharkhand वासियों को बड़ी सौगात मिलने वाली है। तो फिलहाल इतना ही, हमें दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए News 22Scope। नमस्कार।